उत्तर प्रदेश मासिक राज्य current affairs यूपी की सभी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए लाभकारी होगी। चलिए शुरू करते हैं। अयोध्या बना उत्तर प्रदेश में पर्यटकों की पहली पसंद। चौदह सितंबर को राज्य पर्यटन विभाग ने साल के पहले छह महीनों में राज्य में आने वाले पर्यटकों के आंकड़े जारी किए। इस साल की पहली छमाही में अयोध्या में करीब ग्यारह करोड़ जबकि वाराणसी के चार दशमलव छह एक करोड़ पर्यटक पहुंचे। यूपी की पहली एयरलाइन शंख एयर जल्द ही अपनी सेवाएं शुरू करेगी। हाल ही में उत्तर प्रदेश की पहली क्षेत्रीय एयरलाइन शंख एयर को नागरिक उड्डयन मंत्रालय से मंजूरी मिली है। इस एयरलाइन का लक्ष्य लखनऊ और नोएडा को अपने मुख्य केंद्रों के रूप में इस्तेमाल करके राज्यीय और अंतर्राज्यीय हवाई परिवहन को बढ़ाना है। वर्ष दो हज़ार चौबीस के अंत तक शंख एयर अपनी उड़ानें शुरू कर सकती है। यूपी में फुटबॉल को मिलेगा बढ़ावा। दो सितंबर को लखनऊ के केडी सिंह बाबू स्टेडियम में पहली कोलकाता डर्बी आयोजित हुई। इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य भर में फुटबॉल के बुनियादी ढांचे और प्रचार को बढ़ाने के लिए राज्य के अठारह कमिश्नरेटों में अठारह नए फुटबॉल स्टेडियम बनाए जाने की घोषणा की। इसके अलावा पूरे राज्य में अधिक टूर्नामेंट की सुविधा के लिए प्रत्येक ब्लॉक में फुटबॉल मैदान विकसित किए जाने की भी घोषणा की। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर सैनिक स्कूल का उद्घाटन। सात सितंबर को उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने गोरखपुर के खाद कारखाना परिसर में उनचास एकड़ क्षेत्रफल में बने में सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया। एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की राशि से बना यह स्कूल पूर्वी उत्तर प्रदेश में पहला और पूरे उत्तर प्रदेश में पांचवां सैनिक स्कूल है। तेईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस स्कूल की नींव रखी थी। उत्तर प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय व्यापार शो दो हज़ार चौबीस का हुआ आयोजन। उत्तर प्रदेश अंतर्राष्ट्रीय व्यापार शो का दूसरा संस्करण पच्चीस से उनतीस सितंबर दो हज़ार चौबीस तक ग्रेटर नोएडा के India Expo Centre and Mart में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम का उद्देश्य उत्तर प्रदेश के उत्पादों, सेवाओं, संस्कृति और व्यंजनों का प्रदर्शन करना है। उत्तर प्रदेश में एशियाई किंग वल्चर या लाल सिर वाले गिद्ध के लिए दुनिया का पहला संरक्षण केंद्र शुरू। छह सितंबर को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने महाराजगंज जिले के भारी वैसी कैंपियरगंज रेंज में जटायु संरक्षण और प्रजनन केंद्र का उद्घाटन किया। यह केंद्र एक दशमलव पाँच हेक्टेयर क्षेत्रफल में फैला है, जिसमें बीस गुणा तीस फीट की पक्षीशाला है। यह केंद्र गिद्धों के स्वास्थ्य को सुनिश्चित करेगा तथा उन्हें जंगल में पुनः स्थापित करने के लिए तैयार करेगा। सोनभद्र पुलिस लाइन को अंतर्राष्ट्रीय I S O प्रमाणन प्राप्त हुआ।
सोनभद्र पुलिस लाइन पूर्वांचल में I S O प्रमाणन प्राप्त करने वाली पहली पुलिस लाइन बनी। यह उपलब्धि उत्तर प्रदेश के स्मार्ट पुलिसिंग विजन का समर्थन करती है। इसका उद्देश्य पुलिस की प्रभावशीलता को बढ़ाना, कानून और व्यवस्था को मजबूत करना तथा अधिकारियों और कर्मियों के लिए स्थितियों में सुधार करना है। वाराणसी, उत्तर प्रदेश में बनेगा वैदिक थीड़ी संग्रहालय। उत्तर प्रदेश सरकार वाराणसी के संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय के मुख्य भवन में एक वैदिक थीड़ी संग्रहालय का निर्माण कराएगी। यह संग्रहालय भारतीय ज्योतिष, खगोल विज्ञान और वैदिक साहित्य को समर्पित होगा। उत्तर प्रदेश के पांच शहरों में वैश्विक प्रौद्योगिकी केंद्र विकसित किए जाएंगे। उत्तर प्रदेश सरकार ने पांच शहरों नोएडा, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी और प्रयागराज में वैश्विक प्रौद्योगिकी केंद्र विकसित करने के लिए चार अरब डॉलर का निवेश करने की योजना बनाई है। इसके तहत Noida I T hub, Lucknow A I और machine learning hub, Kanpur drone और रोबोटिक्स सेंटर एवं वाराणसी और प्रयागराज इंजीनियरिंग, अनुसंधान एवं विकास के सेंटर बनेंगे। यूपी की अन्य खबरों को देखें तो उत्तर प्रदेश ने ग्रेटर नोएडा के इंडिया एक्सपो मार्ट में ग्यारह से तेरह सितंबर तक सेमिकॉन इंडिया दो हज़ार चौबीस की मेजबानी की। पाँच सितंबर को भारत सरकार के Department for Promotion of Industry and Internal Trade ने उत्तर प्रदेश को बिजनेस रिफॉर्म्स एक्शन प्लान दो हज़ार बाईस के तहत टॉप अचीवर स्टेट के अवार्ड से सम्मानित किया है। सितंबर दो हज़ार चौबीस में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष दो हज़ार बाईस में अनुसूचित जातियों के खिलाफ सत्तानवे दशमलव सात प्रतिशत इक्यावन हज़ार छह सौ छप्पन मामले कुल तेरह राज्यों में दर्ज किए गए, जिनमें से सर्वाधिक मामले उत्तर प्रदेश में बारह हज़ार दो सौ सत्तासी या तेईस दशमलव सात आठ प्रतिशत दर्ज किए गए। उत्तर प्रदेश सरकार ने सुरक्षित डेटा भंडारण को बढ़ावा देने के लिए तीस हज़ार करोड़ रुपए के निवेश के साथ साथ नोएडा के पास डेटा सेंटर स्थापित करने का लक्ष्य रखा है। सितंबर माह में प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार उन्नीस सौ साठ के दशक में भारत के कुल सकल घरेलू उत्पाद में पांच राज्यों का आर्थिक प्रभुत्व था, जिसमें अविभाजित उत्तर प्रदेश इन राज्यों में सर्वाधिक चौदह दशमलव चार प्रतिशत का योगदान देता था। बारह सितंबर को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य में अटल आवासीय विद्यालयों के चरणबद्ध विस्तार की योजना की घोषणा की, जिससे राज्य में इनकी संख्या बढ़कर दो हज़ार हो जाएगी। वर्तमान में राज्य में अट्ठारह अटल आवासीय विद्यालय हैं। हाल ही में उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश ने आठ गीगावाट के सौर ऊर्जा संयंत्र विकसित करने के लिए साझेदारी की है। नौ सितंबर को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नोएडा में शॉपिंग डेस्टिनेशन लाइकली की आधारशिला रखी। इसे वर्ष दो हज़ार अट्ठाईस तक इंका सेंटर्स द्वारा विकसित किया जाएगा।